सो हाई कैसे मचना आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप जो कि hundred percent unique article generate कर सकते हो। वन क्लिक में आप कैसे जो कि मैक्सिमम आर्टिकल जनरेट कर सकते हो। काफ़ी सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कोई ऐसी वीडियो लाई है जिसमें हमें ये पता चल पाया कि कैसे हम जो कि यूनिक आर्टिकल एआई टूल की मदद से जनरेट करें और क्या उसके ऊपर गूगल एडसेंस अप्रूव देता है या फिर नहीं देता है। ये सारी डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, कंप्लीटली गाइड करूँगा कि कैसे आप जो कि हंड्रेड परसेंट विथ कीवर्ड जो है कि आप आर्टिकल को जनरेट कर सकते हो। वन क्लिक में आपको यूनिक आर्टिकल कैसे मिलने वाली है। तो चलिए बात करते हैं ChatGPT की मदद से कैसे आप आर्टिकल को जनरेट करोगे। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे पहले गूगल ट्रेंड के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे गूगल ट्रेंड के ऊपर आपको चले आना है, इसको सर्च करना है गूगल ट्रेंड्स और यहाँ से हम कीवर्ड्स को उठाएंगे। तो कीवर्ड्स आप किसी भी प्लेटफॉर्म से उठा सकते हो, कोई यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आप कहीं से भी गूगल ट्रेंड से ही उठाओ, आप कहीं से भी उठाओ। आप पेड टूल का इस्तेमाल कर सकते हो, सेमरस का इस्तेमाल कर सकते हो, एचरेफ का इस्तेमाल कर सकते हो, किसी भी टूल के माध्यम से आप कीवर्ड्स को उठा सकते हो। फिलहाल मेरे पास जो है कि पेड टूल्स नहीं है तो मैं पेड टूल के माध्यम से नहीं बताऊंगा आपको, जो है कि गूगल ट्रेंड्स के माध्यम से बता रहा हूँ। जो अभी ट्रेंड कर रहा है यहाँ पे फिलहाल अभी उसको देखोगे तो यहाँ पे रिसेंट जो कि ट्रेंडिंग अगर हम बात करें तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे रिसेंट जो कि रिसेंटली जो कि ट्रेंडिंग में जो चल रहा है यहाँ पे क्रेडिट कार्ड चल रहा है और यहाँ पे देखते हो और ये वाला कीवर्ड चल रहा है। तो यहाँ पे और भी बहुत सारे कीवर्ड्स हैं, क्रिकेट है, लाइव स्कोर है, स्पोर्ट्स हैं, ये सारे कीवर्ड्स अभी फिलहाल ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। तो हमें क्या करना है, इस टाइप के कीवर्ड्स को यहाँ पे, जैसे कि ये क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड कीवर्ड है, इसको सर्च करना है यहाँ पे। और जब इसे सर्च करते हो तो यहाँ पे जैसे आप सर्च कर लेते हो तो यहाँ पे बहुत सारे कीवर्ड्स आ जाते हैं। जैसे कि ये अभी सिक्स नंबर पे ट्रेंड कर रहा है तो मैं इसे ही ले लेता हूँ, ठीक है, इस क्रेडिट कार्ड को ले लेता हूँ। इसके ऊपर मुझे चाहिए आर्टिकल, तो मुझे इसके ऊपर आर्टिकल चाहिए क्योंकि हम विथ कीवर्ड आर्टिकल हमें लिखना है। हमें कौन सा भी एआई टूल का इस्तेमाल करके जो है कि कैसे भी आर्टिकल बना लेना, जनरेट करना ला, इंग्लिश में लिख लेना, वो नहीं चाहिए। हमें इस कीवर्ड को टारगेट करते हुए हमें जो है कि आर्टिकल चाहिए। अगर इस कीवर्ड को टारगेट करते हुए हम आर्टिकल लिखेंगे तो इसके सर्चिंग, सर्चिंग में आने में बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। मतलब ये जैसे कि अभी ट्रेंड कर रहा है ये कीवर्ड, तो इसके ऊपर कोई सर्च करेगा तो डेफिनेटली हमारा भी आ जाएगा। तो चलिए बात करते हैं इसको। सबसे पहले क्या करोगे आप, कॉपी करोगे इस तरीके से। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आओगे, यहाँ पे ChatGPT के ऊपर आओगे। अगर आपको नहीं मालूम इसके ऊपर कैसे आना है तो आपकी ये वेबसाइट के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देख तो chat dot open dot A I dot com इस तरीके से है और इसको विजिट करना है chat dot open A I dot com. इस वेबसाइट को पहले विजिट करोगे, साइन अप करोगे। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी बता रखा है कैसे साइन अप करना है। इसके ऊपर साइन अप करोगे और यहाँ पे आओगे और यहाँ पे आने के बाद जो है कि यहाँ पे ऐसा कुछ इस तरीके से कंटेंट को लिखोगे, write hundred plus words article using this keyword, इस तरीके से आपको लिखना है। और लिखने के बाद जो है कि अपने उस कीवर्ड को, जो कीवर्ड आपने यहाँ से कॉपी किया है, इस कीवर्ड को आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे मैं इसे पेस्ट करता हूँ और पेस्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इस कीवर्ड में अगर आप इस तरीके से नहीं लगाते हो तो आपका, मैं बता दूं कि ये जो कि इस कीवर्ड को टारगेट नहीं करेगा। तो इस तरीके से आपको जो कि इन्वर्टेड कोमा अगर हम बात करें, डबल इन्वर्टेड कोमा आपको इसको लगा देना है और उसके बाद यहाँ पे हिट कर देना है या फिर आपको एंटर को हिट कर देना है। तो मैंने कर दिया हिट। अब देखिए इसी कीवर्ड को टारगेट करके लिखेगा। देखिए पहले यहाँ पे क्रेडिट कार्ड का ये आ गया, एक बार आप देख सकते हो इसने रिपीट किया, जितनी बार ये अगर हम बात करें इस कीवर्ड को टारगेट करेगा उतनी बेहतरीन ये आर्टिकल आपकी बनेगी। तो यहाँ पे देख सकते हो एक बार यहाँ पे इसने यूज़ किया, दूसरी बार आप देखो तो यहाँ पे इसने यूज़ किया, देख सकते हो क्रेडिट कार्ड यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद अगर हम बात करें देखो तीसरी बार इसने यूज़ किया क्रेडिट कार्ड। उसके बाद अगर हम बात करें तो और भी कई बार ये लिखता है। इसके बाद अगर हम बात करें हमें इसकी हेडिंग चाहिए, प्लस अगर हम बात करें इसका टाइटल चाहिए, ये सारी चीज़ें हमें इस आर्टिकल को जनरेट करने के बाद हमें चाहिए। तो वो सारी डिटेल्स, सारी चीज़ें इस video में आपको कम्प्लीटली बताऊंगा कि एआई की मदद से कैसे आप जो है कि हंड्रेड परसेंट हाई क्वालिटी की आप जो कि कंटेंट ले सकते हो। प्लस मैं आपको इसकी प्लेगरिज्म भी चेक करके बताऊंगा कि क्या ये यूनिक है या नहीं है। काफ़ी सारे लोग ये डाउट करते हैं यार ये यूनिक नहीं होगा। मैं आपको इसकी यूनिकनेस भी आपको दिखाऊंगा इस video में। जब तक ये आर्टिकल लिखता है तब तक हम क्या करते हैं, यहाँ पे प्लेगरिज्म चेकर को सर्च कर लेते हैं और उसे ओपन कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं आ जाता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे सर्च करूँगा प्लेगरिज्म चेकर। तो हमने सर्च कर लिया प्लेगरिज्म चेकर को और थोड़ा नीचे की तरफ आएंगे और इसके अंदर मैं ये डुप्लीकेट चेकर को मैं ज़्यादातर यूज़ करता हूँ, इसको मैंने ले लिया और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो कि ये डुप्लीकेट चेकर आ जाएगा। फिलहाल यहाँ पे ये कंटेंट को लिख रहा है, अभी भी देख सकते हो, और यहाँ पे अभी भी ये लिख रहा है। तो हमने थाउजेंड प्लस वर्ड का हमने इससे आर्टिकल मांगा था, इसके लिए ये थाउजेंड प्लस वर्ड का जब तक होगा नहीं तब तक ये लिखते रहेगा। इसके अंदर यही स्पेशलिटी है। अगर हम बात करें तो देख लो इसने कितने बार कीवर्ड को यहाँ पे यूज़ किया है। मैं इस कीवर्ड्स को कॉपी करता हूँ और जो है कि कंट्रोल एफ करूँगा यहाँ पे, और इसके बाद जो है कि आप देखोगे तो ये मैजिक है, देख सकते हो इसने टेन टाइम इसको यूज़ किया हुआ है। टेन टाइम का मतलब यहाँ पे ये कि एक बार यहाँ पे काउंट कर रहा है और बाकी सब जो है कि ऊपर के काउंट कर रहा है, तो मतलब एट टाइम इसने यूज़ किया है। चलिए मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देख सकते हो आठ बार इसने यूज़ किया क्योंकि ये ऊपर का भी ये काउंट कर रहा है। ठीक है, तो आपको सात या आठ बार यूज़ कर रहा है ये कीवर्ड, इसका मतलब ये है कि ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से सेम कीवर्ड पे हमें ये आर्टिकल जनरेट कर चुका है। अब सवाल ये है कि बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि मुझे ये यूनिक है या भी या फिर नहीं है, लेकिन हम इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि इसके टाइटल को कैसे जनरेट करेंगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे सर्च करेंगे और यहाँ पे बोलेंगे कि इसे इस तरीके से इससे चैट करेंगे, give me this blog title. ठीक है, इस तरीके से मैं इसे सर्च कर दिया और हिट कर दिया तो ये देखिए इस ब्लॉग का ये टाइटल दे देगा। देख तो प्रो कॉइन्स यूजिंग क्रेडिट, ये मतलब एक uh, इसका टाइटल दे दिया इस तरीके से। हाँ, आप इसी तरह से आप जो कि टाइटल को जनरेट कर सकते हो। और फिर मुझे अगर चाहिए, मान लीजिए इस ब्लॉग का जो कि मुझे हेडिंग चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सर्च करूँगा फिर से give me this blog heading. ठीक है, इस तरीके से मुझे सर्च करना होगा और एंटर प्रेस करना होगा। अब आप देखोगे तो इस इसकी जितनी भी हेडिंग है ना वो हमें दे देगा। ये हेडिंग वन दे दिया, और भी हमें हेडिंग चाहिए और एक्चुअल में पूरा सिक्स हेडिंग नहीं दिया। Give me this blog heading, इस तरीके से कॉपी करेंगे, uh, यहाँ पे पेस्ट करेंगे और ऑल हेडिंग कर देते हैं, एंटर प्रेस करेंगे। अभी देखिए इससे रिलेटेड जितने भी मतलब छः हेडिंग होते हैं हमारे H one, H two, H three, H four, H five, H six होते हैं, तो इससे रिलेटेड जो कि एच सिक्स तक ये हेडिंग देगा, एच सिक्स के बाद ये नहीं देगा। ध्यान रखिएगा ये एच सिक्स तक ही देगा। देख सकते हो ये अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये एच सेवन तक चला गया, ठीक है। तो ये एच सेवन तक यहाँ पे दिया है, तो कोई नहीं, एच सिक्स तक हमें लेना होता है, ज़्यादा नहीं लेना होता है, हम एच सिक्स तक ही लेंगे। तो इसकी ऑल हेडिंग इसने दे दिया, जितने भी इसके अंदर जिसने ब्लॉग लिखा है ना, इसका सारा हेडिंग हमें दे दिया। अब सवाल यहाँ पे ये है कि काफ़ी सारे लोग बोलते हैं यार ये प्लेगरिज्म होगा इसके अंदर, मतलब ये इस टाइप के कंटेंट के अंदर मतलब भरे होंगे प्लेगरिज्म। तो मैंने इसे कॉपी किया, आपके सामने मैं इसे कॉपी करता हूँ और कॉपी करने के बाद ना यहाँ पे आता हूँ इस प्लेगरिज्म चेकर के ऊपर और यहाँ पे जो है कि इसे पेस्ट करता हूँ। देखिए एक ये एआई टूल है, डेफिनेटली यहाँ पे कोई प्लेगरिज्म आपको नहीं मिलने वाले हैं, जैसा कि हम डाउट करते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है। इसको मैंने पेस्ट किया, नीचे स्क्रॉल करूँगा, यहाँ पे आऊँगा I am not robot पे और चेक प्लेगरिज्म पे ऊपर क्लिक कर दूंगा। जब चेक प्लेगरिज्म के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे आप लाइव प्रूफ के साथ में ये देख रहे हो कि क्या इसके अंदर प्लेगरिज्म है भी या फिर नहीं है। हंड्रेड परसेंट यूनिक आता है और ये रैंक भी करता है। प्लस नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा, काफ़ी सारे लोग ये भी डाउट करते हैं कि यार आ, मतलब ये ह्यूमन राइटर है या फिर नहीं है, मतलब एक जैसे हम लिखते हैं वैसा ये लिख रहा है कि नहीं लिख रहा है, वो भी डाउट आपके नेक्स्ट वीडियो में मैं क्लियर करूंगा। वीडियोस काफ़ी बड़ी हो जाएगी, इसके लिए मैं फटाफट जो कि प्लेगरिज्म को चेक करके आपको दिखा देता हूं और मैं आपको दिखाता हूं कि हंड्रेड परसेंट ये प्लेगरिज्म यहाँ पे जो कि फ्री है, हंड्रेड परसेंट प्लेगरिज्म फ्री यहाँ पे ये देता है। तो लाइव आप देख रहे हो और आप चाहिए तो इसी कंटेंट को किसी भी प्लेटफॉर्म पे एक बार आप राइट करो और दो तीन प्लेगरिज्म के ऊपर जाओ और चेक करो, चेक करके इसका यूज़ करो। तो फिलहाल हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और ये देखते हैं कि ये प्लेगरिज्म फ्री है या नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपसे बात करते रहूँगा, यहाँ पे कुछ और भी चीज़ें बात करूँगा, इसको चलने दीजिए क्योंकि अगर हम इसको स्किप करेंगे, फटाफट फॉरवर्ड करूँगा तो आपको डाउट जाएगा कि यार कुछ तो कर रहा है बंदा, ठीक है। तो आप वीडियो को देखते रहिए। फिलहाल अगर हम बात करें तो इस तरीके से यहाँ से क्रेडिट को उठाना है और इस तरीके से आपको यहाँ से कीवर्ड को उठाना है। देखिए कीवर्ड उठाने के टाइम पे आपको ध्यान देना है कि बहुत सारे लोग जो है कि क्या करते हैं, गलतियाँ ये करते हैं कि जो ट्रेंडिंग है मतलब वन मंथ टू मंथ के अंदर में जो चल रही है उनको उठाते हैं। आपको क्या करना है, रियल टाइम में जो सर्चेस चल रही हैं, जो ट्रेंड चल रहा है उनको आपको उठाना है, उनके ऊपर काम करना है। एक लॉन्ग टर्म के लिए आपको रिस्पॉन्स मिलता है, फास्टेस्ट रिस्पॉन्स मिलता है, लेकिन इसके लिए आपके पास जो है कि इंस्टेंट इंडेक्सिंग होनी चाहिए, आपके वर्डप्रेस में इंस्टेंट इंडेक्सिंग इंस्टॉल होनी चाहिए जिससे फास्टेस्ट तरीके से ये इंस्टॉल हो जाए और फास्टेस्ट तरीके से अगर हम बात करें आपको ट्रैफिक मिल पाए। तो यहाँ पे फिर से हम आते हैं प्लेगरिज्म चेकर पे, तो यहाँ पे देखोगे तो 74% अभी ये अवेलेबल है। फिर से हम जो कि यहीं पे आएंगे और यहाँ पे कुछ और भी चीज़ें हम बात करते हैं। तो फिलहाल अगर हम बात करें तो रियल टाइम को आपको टारगेट करना है, प्लस यहाँ पे डेली सर्च ट्रेंड को भी आप टारगेट कर सकते हो। डेली सर्च ट्रेंड में भी आप इसके ऊपर काम कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे कैटेगरीज भी आपको सेलेक्ट करना है कि मतलब कहाँ से आप किस कंट्री को आप टारगेट करना चाहते हो। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे और भी कई सारे ऑप्शंस हैं जिनको आप देख सकते हो। ईयरली आप जो कि टारगेट कर सकते हो, आप जो कि एक्सप्लोर कर सकते हो और भी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो। तो कहने का मतलब ये है कि आपको रियल टाइम के डाटा के साथ में जाना है और यहाँ पे देख सकते हो ये हंड्रेड परसेंट हो चुका है और अभी ये फाइनलाइज कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये हंड्रेड परसेंट यूनिक ही दिखा रहा है यहाँ पे अभी आप देखोगे, लेकिन ये थोड़ा सा समय ले रहा है। ये जैसे ही ये समय कंप्लीट करेगा उसके बाद यहाँ पे देखोगे तो हंड्रेड परसेंट ये कंप्लीट हो चुका होगा। तो देख सकते हो ये जो कि हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है और ये आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ मैं आपको दिखा रहा हूँ। देख सकते हो कोई भी यहाँ पे प्लेगरिज्म हमें नहीं मिला है, एक भी प्ले परसेंट प्लेगरिज्म हमें नहीं फाउंड हुआ है। तो बिल्कुल आपको इस तरीके से मैक्सिमम आर्टिकल को जनरेट करना है। बस फिर से आपको चैट करोगे, आप जो कि फिर से इससे कुछ आर्टिकल मांगेंगे, बस कीवर्ड रिप्लेस करना है, आर्टिकल मांगना है, फटाफट जो है कि आपको आर्टिकल यहाँ पे पब्लिश करना है। तो आई होप जो कि वीडियो आपको पसंद आएगी। हम लोग नेक्स्ट में बात करेंगे और टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।